Sensex futures are traded at a multiple of fifty. यहाँ पे हमें लॉट साइज बता रखा है कि जो एक फ्यूचर है, सॉरी एक कॉन्ट्रैक्ट है, उसमें कितने फ्यूचर्स हैं, फिफ्टी फ्यूचर्स हैं। Consider the following quotations of Sensex futures in the in ten trading days during February two thousand twenty one. कह रहे हैं कि नीचे जो कोटेशन है वो आपको जो फरवरी के दौरान जो टेन डेज में का जो कोटेशन है सेंसेक्स फ्यूचर्स का वो आपको नीचे दे रखा है। अब देखो डेज कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, बिल्कुल सही कह रहा है, दस टेन डेज है। अब देखो यहाँ पे ना आपको छुट्टियाँ मिलेगी, तो जैसे fourth fifth six seven eight nine की छुट्टी है, क्योंकि सैटरडे संडे की छुट्टी होती है, तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा था मैं। यहाँ पे कुछ हाई दे रखे हैं उस उन दिनों के और कुछ लोज दे रखे हैं, लेकिन अपने को हाई लो से कोई मतलब नहीं, अपने को क्लोजिंग से मतलब होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग किस बैलेंस को कंसिडर करेंगे, हम लोग सिर्फ क्लोजिंग बैलेंस को कंसिडर करेंगे, क्योंकि क्लोजिंग बैलेंस पर ही क्या होता है, चीज़ें सेटल होती हैं। फिर नीचे क्या रखा है कि Abhishek bought one Sensex futures contract on February fourth. कह रहा है कि चार फरवरी को अभिषेक ने क्या किया, एक सेंसेक्स फ्यूचर खरीदा है। अब एक सेंसेक्स फ्यूचर में कितना यूनिट होता है, फिफ्टी यूनिट होता है, यानी उसने टोटल कितने फ्यूचर्स खरीदे हैं, उसने टोटल फिफ्टी फ्यूचर्स उसने खरीद लिए, ठीक है। The average daily absolute change in the value of the contract is rupees ten thousand and the standard deviation of these changes is rupees two thousand. कह रहा है कि जो एवरेज का जो डेली का जो चेंज है वो कितना है हमारा टेन थाउजेंड का है, और जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो टू थाउजेंड रुपीज़ का है। जो मेंटेनेंस मार्जिन है ना वो हमारे इनिशियल मार्जिन का सेवेंटी फाइव परसेंट है। मेंटेनेंस मार्जिन कितना है, इनिशियल मार्जिन जो भी हमारा निकलेगा उसका सेवेंटी फाइव परसेंट होता है मेंटे हमारा मेंटेनेंस मार्जिन। तो सबसे पहले तो हम इनिशियल मार्जिन निकालते हैं। अभी जो डेली चेंज होता है ना उसको हम म्यू से डिनोट करते हैं। डेली चेंज को किससे डिनोट करते हैं, म्यू से। तो ये हमारा टेन थाउजेंड क्या हुआ, ये हमारा म्यू हो गया, ठीक है। तो इनिशियल मार्जिन का फॉर्मूला होता है mu plus three into standard deviation. अब म्यू कितना है, म्यू टेन थाउजेंड का है, म्यू कितना है, टेन थाउजेंड का हमारा म्यू है। थ्री इंटू स्टैंडर्ड डेविएशन कहाँ पे लिखा हुआ, टू थाउजेंड का ये रहा स्टैंडर्ड डेविएशन, यानी टोटल जो इनिशियल मार्जिन हमारा हुआ ये कितना हुआ, सिक्सटीन थाउजेंड का। अब देखो इनिशियल मार्जिन होता क्या है, जब भी आप सेंसेक्स में जब आप ट्रेडिंग करोगे ना फ्यूचर्स में, तो ये आपसे इनिशियल डिपॉजिट जो है वो जमा करवाएगा, कहेगा कि इसके बिना तो हम आपको ट्रेडिंग करने देंगे ही नहीं। तो यानी इनिशियल मार्जिन एक तरीके से आप सिक्योरिटी डिपॉजिट समझ सकते हो, ठीक है। तो इनिशियल मार्जिन हमने निकाल लिया, अब हमें मेंटेनेंस मार्जिन निकालना है। मेंटेनेंस मार्जिन कितना है, तो इनिशियल मार्जिन का सेवेंटी फाइव परसेंट। तो इनिशियल मार्जिन कितना है, अभी हमने निकाला सिक्सटीन थाउजेंड का, तो सिक्सटीन थाउजेंड का सेवेंटी फाइव परसेंट आप करोगे तो आपका आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व थाउजेंड का कितना आएगा मेंटेनेंस मार्जिन। तो आपका मेंटेनेंस मार्जिन है ट्वेल्व थाउजेंड। अब हम मेंटेनेंस मार्जिन भी समझ लेते हैं। मेंटेनेंस मार्जिन ये होता है ना कि जब आप सेंसेक्स में जब फ्यूचर्स में जब ट्रेड करोगे तो आपको कभी गेन होगा, किसी दिन किसी दिन लॉस होगा। तो इस तरीके से करते करते अगर आपका जो सिक्योरिटी डिपॉजिट जो आपने जमा करा रखा है उसका बैलेंस अगर ट्वेल्व थाउजेंड से नीचे चल जाता है, उस कितना चल जाता है, ये ट्वेल्व थाउजेंड है ना जो मेंटेनेंस मार्जिन है, अगर इससे नीचे आ गया तो आपको इतना पैसा और जमा कराना पड़ेगा। कितना और जमा कराना पड़ेगा, इतना और जमा कराना पड़ेगा ताकि आपका जो लेवल है वो दोबारा से इनिशियल मार्जिन तक पहुंच जाए, यानी सोलह हज़ार तक पहुंच जाए। जैसे आपको मान लो कि आपका जो बैलेंस है इनिशियल मार्जिन वाले अकाउंट में, इनिशियल मार्जिन नहीं मार्जिन वाले अकाउंट में आपका जो बैलेंस है मान लो ग्यारह हज़ार हो गया, तो आपको कितना जमा कराना है, आपको एक हज़ार रुपये नहीं जमा कराना, आपको पाँच हज़ार रुपये जमा कराना, ताकि आपका जो बैलेंस है मार्जिन अकाउंट में वो कितना हो जाए, इनिशियल मार्जिन के बराबर हो जाए। तो जब भी, भी आपके मार्जिन अकाउंट में जो बैलेंस है वो मेंटेनेंस मार्जिन से नीचे जाएगा तो आपको दोबारा उस बैलेंस को इनिशियल मार्जिन तक पहुंचाना होगा। तो अभी तो अगर आपको ज़्यादा समझ में नहीं आया तो अभी हम नीचे एग्जांपल देख ही लेते हैं। तो ये देखो क्लोजिंग बैलेंस से हमें मतलब है, हाई लो से तो हमें कोई मतलब है ही नहीं, है ना। तो देखो फोर्थ डे पे तो हमने क्या किया, फोर्थ डे पे तो हमने फ्यूचर बाय किया है, तो फोर्थ डे पे तो हमने लॉन्ग किया है three two nine six point fifty का हमने कितना क्या किया, लॉन्ग किया है। क्यों, अब ये रेट कहाँ से आया, ये देखो ये रहा रेट, यानी हमने इतने में ही तो हमने इतने रुपये में तो हमने खरीदा होगा। तो three two nine six point fifty पे हमने क्या किया, लॉन्ग किया है, इस रेट पे हमने लॉन्ग किया है। अब देखो आप फोर्थ डे पे ना इसका देखो इसको लॉस हो जाता है। फोर्थ डे पे वैल्यू क्या है, सॉरी फिफ्थ डे के एंड पे, फिफ्थ डे के एंड पे इसकी वैल्यू है three thousand two hundred ninety four, और इसके एक दिन पहले यानी फोर्थ डेट को जब इसे खरीदा था तब वैल्यू थी three thousand two hundred ninety six, यानी इसको लगभग दो रुपया का कुछ का इसको लॉस हुआ है। तो ये लॉस उसको एक फ्यूचर का हुआ है, ये जो रेट दे रखा है ना ये सभी सिंगल फ्यूचर के रेट्स हैं ये। तो अगर इसको एक फ्यूचर के ऊपर अगर इसको इतना का लॉस हुआ है तो फिफ्टी फ्यूचर्स खरीदे इसने, तो फिफ्टी फ्यूचर के ऊपर इसको कितने का लॉस हुआ, टोटल टोटल लॉस हुआ वन जीरो फाइव का। तो यानी सिक्सटी थाउजेंड जो मार्जिन अकाउंट है उसमें से लेस कर दो वन जीरो फाइव, तो हमारा आंसर कितना जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा fifteen thousand eight hundred ninety five का। तो हमने पाँचवें दिन पे हमारा लॉस हो गया, छठे दिन पे देखते हैं यार, छठे दिन पे वैल्यू फिर से गिर गई, अब तीन हज़ार दो सौ तीस हो गई, पहले कितनी थी तीन हज़ार दो सौ, अंग्रेजी में बोलता हूँ three thousand two hundred ninety four थी, और छठे दिन में कितनी होगी three thousand two hundred thirty, यानी फिर से गिर गया कुछ सिक्सटी फोर रुपीज़ का कुछ गिरावट हुआ है छठे तारीख को। तो देखो ये फिर से लॉस हुआ है हमें सिक्सटी रुपीज़ का एक फ्यूचर के ऊपर। तो एक फ्यूचर के ऊपर अगर आपको सिक्सटी रुपीज़ का लॉस हुआ है तो फिफ्टी फ्यूचर्स के ऊपर कितने का लॉस हुआ, तो थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड का लॉस हुआ। तो fifteen thousand eight hundred ninety five balance हमारा बच रहा था। जब हमारा वन हंड्रेड फाइव का लॉस हुआ था उसके बाद हमारा जो बैलेंस बच रहा बच रहा था आखिरी बैलेंस वो fifteen thousand eight hundred ninety five का बच रहा था। अब दोबारा से लॉस हो गया थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड का, तो लॉस ये लॉस जब एडजस्ट करोगे fifteen thousand eight hundred ninety five में तो आपका जो नया बैलेंस आ जाएगा सिक्स डे के एंड में वो कितना आ जाएगा twelve thousand six hundred ninety five का आ गया। अभी भी मार्जिन अकाउंट जो है ना मार्जिन, ये मार्जिन सॉरी जो मेंटेनेंस मार्जिन है बारह हज़ार का, उससे अभी भी हमारा मार्जिन अकाउंट में ज़्यादा बैलेंस पड़ा हुआ है, ठीक है। लेकिन सेवन्थ को और लॉस हो जाता है, और इतना लॉस हो जाता है कि हमारा बैलेंस कितना पहुँच जाता है, हमारा बैलेंस पहुँच जाता है eleven thousand seven hundred ninety. अब देखो जो मेंटेनेंस मार्जिन है ट्वेल्व थाउजेंड, इससे हमारा कम हो गया। मार्जिन अकाउंट में बैलेंस कितना बचा है, सिर्फ eleven thousand seven hundred seven hundred ninety, जो कि मेंटेनेंस मार्जिन ट्वेल्व थाउजेंड से कम है। कम है तो हमें कितना अमाउंट डिपॉजिट कराना है, हमें इतना अमाउंट वापस मार्जिन अकाउंट में डिपॉजिट कराना है कि ये इनिशियल मार्जिन के लेवल तक पहुंच जाए। तो देखो इनिशियल मार्जिन कितना है, सिक्सटीन थाउजेंड का हमारा इनिशियल मार्जिन है, और अभी इसमें मार्जिन अकाउंट में बैलेंस कितना पड़ा है, eleven thousand seven hundred ninety balance पड़ा हुआ है। यानी हमें वापस कितना जो है वो डिपॉजिट करना है, वो हमें डिपॉजिट करना है four thousand two hundred ten. तो हमने four thousand two hundred ten इसमें दोबारा से डिपॉजिट कर दिया, तो मार्जिन अकाउंट में हमारा दोबारा से बैलेंस कहाँ तक पहुँच गया, इनिशियल मार्जिन पे पहुँच गया, सिक्सटीन थाउजेंड के लेवल तक पहुँच गया। अच्छा, यहाँ पे ये जो पैसा जो हमें पता चल रहा है कि हमें कितना डिपॉजिट कराना है, इसे हम कॉल मनी क्यों कर रहे हैं, कह रहे हैं। ये कॉल मनी का कॉलम इसलिए ना क्योंकि ये चीज़ तो हम तो डेली कैलकुलेट करेंगे नहीं, ये डेली डेली कैलकुलेट करेगा जो स्टॉक मार्केट में जो भी लोग बैठे रहते हैं रेगुलेटर्स। ये रेगुलेटर्स हमसे कहेंगे कि भाई इतना पैसा ले आओ, ठीक है, आपका जो मेंटेनेंस मार्जिन है उससे भी कम बैलेंस हो गया, तो आप इतना पैसा वापस ले आओ तो आपका इनिशियल मार्जिन तक लेवल तक हो जाए। तो इसलिए हम कॉल मनी कहते हैं क्योंकि वो हमको कॉल करके बोलेंगे। इसी तरीके से आप इसी तरीके से पूरे जो दसवें दस दिन की ट्रेडिंग है ना, आपको इसी तरीके से चलना है। और देखो जो आखिरी दिन है यानी एटीन्थ फरवरी जो है, उस दिन पे भी क्या हो गया था, कम हो गया था। कितना हो गया था, दस हज़ार पाँच सौ पंद्रह हो गया था। तो हमें सोलह हज़ार वापस करना पड़ेगा, तो हमें कितना मंगवाना पड़ेगा पैसा, पाँच हज़ार चार सौ पचासी। तो पाँच हज़ार चार सौ पचासी मंगवाया तो कितना बैलेंस हो गया टेंथ डे पे, सिक्सटीन थाउजेंड से दोबारा से बैलेंस हो गया। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, इसमें सिर्फ प्लस माइनस ही आप लोगों ने करना है और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो कोई भी प्रॉब्लम आए तो एक बार मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख देना।